नमस्कार, HealthLine में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे पेट से जुड़ी हुई समस्याओं की। गैस, अपच, डायरिया, वीट एलर्जी, पेट दर्द जैसी ऐसी कई समस्याएं हैं जिनमें अक्सर लोग परेशान रहते हैं। लेकिन इन समस्याओं को हल्के में न लें, क्योंकि छोटी-छोटी समस्याएं ही बड़ी परेशानियों का सबब बन जाती हैं। क्या आप भी पेट से जुड़ी हुई समस्याओं से परेशान हैं? अगर हाँ, तो बिना देर किए तुरंत नंबर मिलाएं zero one seven two five zero four three eight six three, zero one seven two five zero four three eight six five पर। ये नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर भी फ्लैश हो रहे हैं। पेट से जुड़ी हुई समस्याओं के बारे में जानकारी देने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं पीजीआई Chandigarh से गैस्ट्रोएंटरोलॉजी डिपार्टमेंट की additional professor doctor Usha Dutta. Doctor Usha, हमारे स्टूडियो में आपका स्वागत है।
Thank you.
Doctor Usha, अभी गर्मी का मौसम है, पेट से जुड़ी हुई समस्याएं तो हर मौसम में होती हैं, पर गर्मी में ज़्यादा बढ़ जाती हैं, तो क्या-क्या समस्याएं देखने को मिलती हैं?
बिल्कुल। गर्मियों के मौसम में आम तौर पे दस्त की बीमारी बहुत कॉमन होती है, क्योंकि सारे लोग बाहर का पानी पीते हैं, खाना जो होता है जल्दी ख़राब हो जाता है गर्मी की वजह से।
जी।
इस वजह से जो कीटाणु है हमारे खाने में आ जाती है, उस वजह से दस्त होती है।
जी।
दस्त की वजह से पेट में दर्द हो सकता है, बार बार लेटरिन होना और पतले दस्त होना, ये कॉमन सिम्टम्स होती है इस चीज़ की, और गर्मी के मौसम में बहुत आम तौर पे पाई जाती है।
जी।
कल पिछले हफ्ते में मेरे पास छः फ़ोन कॉल आ चुके हैं इसी चीज़ के, मेरे किस, किसी न किसी जान पहचान को दस्त हो गई, क्या करना चाहिए?
जी। जी, जी।
तो आमतौर पे मैंने ये देखा है कि जब कोई बाहर का खाना खाता है जो साफ़ सुथरा नहीं है, स्पेशली फ्रिज में रखे हुए खाना, पेस्ट्रीज़, ये सारी चीज़ें, ठंडा India में इतना ठंडा मौसम है नहीं, और दूसरा है कि हमारा फ्रिज हमेशा नहीं काम करता क्योंकि बिजली बार बार चली जाती है, इस वजह से ये चीज़ें बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं।
जी। जी।
तो आमतौर पे किसी ने ताज़ा समोसा खा लिया तो आमतौर पे नुकसान नहीं करेगी जितना कोई पेस्ट्री या कोई ऐसे केक वाली चीज़ें खा लेते हैं तो।
जी। डॉक्टर उषा, हम बात करेंगे कि किस तरह की समस्याएं होती हैं पेट से जुड़ी हुई। कुछ कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो,
ठीक है।
हेलो,
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं जसवंत सिंह बोल रहा हूँ जी, बरना साहब अपने बरना।
जी, आप अपना सवाल पूछे डॉक्टर उषा से।
हाँ जी, ए, मेरा बेटा ट्वेंटी एट ईयर का है जी।
हाँ जी।
उसका वज़न है जो एटी टू है एक किलो, तो उसका ना फैटी लिवर आया है सीटी अपने अल्ट्रासाउंड में।
हम्म हम्म। हाँ जी। हाँ जी।
तो, तो उसका ना म, मतलब जो फिब्रो स्कैन किया था उसमें उसमें स्टिफनेस है जो सेवन पॉइंट एट के पी ए है।
हाँ हाँ। हाँ जी।
मैं ये पूछना चाहता था कि ये कितना डेंजरस है उसके लिए और कितना ये इस, इसको सावधानी रखनी चाहिए इन फ्यूचर में।
हम्म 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 हम्म।
ये फिब्रोस्कैन कितने बाद कितनी देर बाद रिपीट होना चाहिए?
अच्छा, उनका लिपिड प्रोफाइल भी हुआ है क्या?
हाँ जी हाँ जी। हाँ वो ठीक है जी, लिपिड हाँ काफ़ी ठीक है।
वो ठीक है। और लिवर फंक्शन टेस्ट कैसा था?
लिवर फंक्शन टेस्ट थोड़ा सा S G O T S G P T थोड़ा सा ज़्यादा आता है मामूली सा।
अच्छा, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी।
अ, पहली बात है क्योंकि उसका उम्र बहुत कम है, 28 इयर्स है, हम ये चाहें कि वो 90 साल तक जिए और अच्छी जिगर के साथ जिए, तो उसके लिए अभी प्रिकॉशंस लेना बहुत ज़रूरी है। और उसके लिए ये करना है कि एक तो वज़न सारे चीज़ों से घटाने की कोशिश करें, कोई सर्जरी वर्जरी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन खाने में नियंत्रण रखें, थोड़ा एक्सरसाइज बढ़ाएं, सुबह शाम रात 2-3 बार एक एक घंटे का, और धीरे-धीरे एक्सरसाइज बढ़ाते जाएं, खाने को कम-कम मात्रा में दिन में 5-6 बार करके खाएं ताकि वो पूरा खाना पच जाए, पहली बात है। दूसरी बात यह है कि तेल खाने में कम करना पड़ेगा, और नॉन वेज खा रहे हैं उसमें काफ़ी तेल होती है, नॉन वेज खाते हैं वो?
नॉन वेज बंद किया हुआ है जी।
अच्छा, बंद किया है।
शराब शुरूब अल्कोहल सब बंद है जी उसका।
अच्छा, अल्कोहल भी लेते हैं?
नहीं बंद है जी, बिल्कुल बंद है टोटली।
बंद है। तो अल्कोहल से भी फैटी लिवर हो जाता है, तो जिगर में ये तेल और अल्कोहल मिलके दोनों ख़राब करती है जिगर को, और इस जिगर के साथ उसकी पूरी ज़िंदगी निकालनी है, तो जिगर को बचा के रखने के लिए अल्कोहल बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए। दूसरी बात जो अवॉइड करनी चाहिए वो है ये हैवी फैट्स अवॉइड करनी चाहिए। तो खाने में जो दूध लेते हैं उसमें स्किम्ड मिल्क ले लें, कोई बटर चीज़ इस्तेमाल ना करें, तेल जो लेते हैं कम मात्रा में लें, खूब सारा फल फ्रूट खूब सारा लें और वेजिटेबल्स खूब सारा लें, और जो भी आटा लेते हैं उसमें भी खास चक्की फ्रेश आटा लें, ये नहीं कि बैग वाला आटा लें। तो ये सारे चीज़ों से आंत ठीक होएगी, आंत ठीक होएगी तो जिगर भी चल के ठीक हो जाएगा।
डॉक्टर एक और कॉलर हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
मेरा नाम मान सिंह।
जी, आप अपना सवाल पूछिए डॉक्टर उषा से।
एक्चुअली मैडम मेरा मेरा सवाल है कि मेरे पेट में गैस की प्रॉब्लम रहती है, तो उसके लिए क्या किया जाए?
हम्म हम्म। आपकी उम्र कितनी है जी?
मेरी ट्वेंटी थ्री।
23। अच्छा, क्या काम करते हैं?
तो मैं स्टडी कर रहा हूँ।
अच्छा, स्टडी करने। अच्छा, तो ये जो है ना भाई, ये गैस की जो प्रॉब्लम होती है काफ़ी कॉमन होता है। आ, ये आम तौर पे होती है जब खाना जो आप खाते हैं ठीक से पचता नहीं है। तो खाने में जैसे दूध किसी किसी को पचता नहीं है, छोले राजमा ये चीज़ें पचती नहीं हैं, और जिनको एसिडिटी होती है, कब्जी होती है, उनमें गैस ज़्यादा होता है। आपको इनमें से कोई चीज़ है क्या तकलीफ़ आपको?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
अच्छा, तो गैस को कम करने के लिए एक तो है खाना जो आप खाते हैं उसको शांति में खाएं, वो थोड़ा-थोड़ा करके अच्छी तरह चबा के खाएं, खाने के साथ पानी ना पिए, तो उसमें गैस हम जो स्वॉलो कर लेते हैं वो पेट में चली जाती है। दूसरी बात है एसिडिटी हो तो एसिडिटी की ट्रीटमेंट होनी चाहिए ताकि गैस कम बने। और तीसरा है दूध, आप देखिएगा दूध किसी दिन बंद करके देखिएगा एक हफ्ते के लिए कि उससे गैस पे कितना असर पड़ता है।
काफ़ी लोगों को दूध अच्छी तरह पचता नहीं है, इसलिए थोड़ा बहुत गैस बनता रहता है। तो दूध की जगह में दही ले लें, लस्सी ले लें या ठंडा दूध ले लें। एक हफ्ता आप बिल्कुल बिना दूध का रहेंगे तो आपको पता चलेगा दूध आपको कितना असर करता है, पॉजिटिवली या नेगेटिवली।
डॉक्टर उषा, कुछ कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो।
हेलो हाँ हेलो।
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
नहीं हाँ जी मैं पहले दिलावर सिंह हाँ जी बोल रहा ਪਹਿਲਾਂ।
जी जी, आप अपना सवाल पूछिए डॉक्टर उषा से।
हाँ जी मेरे जी इधर पेट में जैसे आप चल रहा है मेरे पेट में ਪੱਚੀ ਤੀਹ ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਲੈਟਰਿਨ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜੀ ਮੈਨੂੰ।
20 साल से?
ਹਾਂਜੀ।
हाँ हाँ।
ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਲੈਟਰਿਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਸੱਤ ਅੱਠ ਦਫਾ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਮੈਂ ਇਲਾਜ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕਰਾਇਆ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਸੀਐਮਸੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰਾਇਆ, ਹੋਰ ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਤੋਂ ਆ ਜੀ Punjab ਤੋਂ, ਇੱਥੇ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇਲਾਜ ਕਰਾਇਆ।
हाँ जी।
ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ ਜਾਣੀ ਦਵਾਈ ਜਦੋਂ ਖਾਣਾ ਉਦੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ ਫੇਰ ਮੁੜ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ।
हम्म हम्म। अच्छा, अभी आपकी उम्र कितनी है जी?
ਤੇ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ ਜੀ ਫਿਫਟੀ ਏਟ ਹੈ ਜੀ, ਫਿਫਟੀ ਸੈਵਨ ਸਿਕਸ ਹੋਈ ਇੰਨੀ ਕੁ ਜੀ ਅੰਦਾਜ਼ਾ।
अच्छा, और आपका वज़न कितना है?
वजन मेरा है जी सेवेंटी के करीब, सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स।
75। अच्छा, आपने कभी गेहूं के एलर्जी का टेस्ट किया है?
गेहूं का कणक का जी?
हाँ जी, कनक का।
क्या जी क्या?
कनक के एलर्जी का टेस्ट हुआ है आपका?
नहीं तो टेस्ट नहीं हुआ जी।
नहीं हुआ है। अ, पहली बात है जो 20 साल से 10 चल रही है, इसके लिए आपको सही तरीके से अस्पताल में जांच इलाज करानी पड़ेगी। कभी भी आप आ सकते हैं पीजीआई या किसी और भी अस्पताल में जा सकते हैं और कनक की एलर्जी चेक करनी पड़ेगी, कोई इन्फेक्शन है पेट में ये चेक करना पड़ेगा, या हो सकता है खाना जो आप खाते हैं उसकी पाचन शक्ति कम है, इस वजह से दस्त हो रही है। तो ये जब तक जो लंबी अरसे की बीमारी होती है उसको सही तरीके से पूरा देख के ही हम आपको सही तरीके से सलाह दे पाएंगे।
जी, आपका कॉल करने के लिए धन्यवाद। डॉक्टर, पेट से जुड़ी समस्याओं के बारे में हम बात कर रहे थे और आपने कहा है कि डायरिया काफ़ी कॉमन है इस मौसम में, तो किन वजह से डायरिया होता है? अगर डायरिया किसी को हो गया तो क्या करना चाहिए?
बिल्कुल आपने सही सवाल पूछा, क्योंकि इस गर्मी के मौसम में डायरिया बहुत कॉमन है। डायरिया को अवॉइड करने के लिए जो डायरिया होती है वो कीटाणु की इन्फेक्शन की वजह से होती है।
जी।
ये कीटाणु आती है हमारे पेट में पानी से और हमारे खाने में। तो पानी साफ़ सुथरा होना चाहिए, फिल्टर्ड होना चाहिए, या फ़िल्टर की पॉसिबिलिटी नहीं है तो उबाल के पिए पानी। और जब उबालते हैं पानी पूरा 5 मिनट वो, अ, उबलना चाहिए, उसके बाद उसको ठंडा करके पिए।
जी। जी।
और जब उसके अंदर कोई बर्तन डालें तो उबाला हुआ पानी का कोई महत्व नहीं रहता है, तो पानी को हाथ से बाहर बर्तन से सीधा ग्लास में ले लें, कोई बीच में ग्लास या कोई चीज़ अंदर ना डालें।
जी। जी, जी।
दूसरी बात है कि जो खाना है वो साफ़ सुथरा और ताज़ा होना चाहिए।
जी।
गर्मी के मौसम में बहुत जल्दी खाना ख़राब हो जाता है। बाहर ठेले वाले जो खाना बेच रहे होते हैं उसमें कोई सफाई नहीं होती है, जल्दी ख़राब हो जाती है।
जी।
वो, वो ऐसा वाला खाना ना खाएं, बाहर का कटा हुआ फ्रूट्स ना खाएं, घर में साफ़ सुथरा फ्रूट को धो के खाएं, ज़रूर, लेकिन घर का खाना जो फ्रिज में भी रखा जाता है उसको बाहर निकाल के माइक्रोवेव में डाल के वापस खाने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि माइक्रोवेव से कीटाणु नहीं मरते हैं।
जी। जी। जी।
उसको पहले अच्छी तरह उबालें फिर खाना खा सकते हैं। और जितना हो सके पुराना खाना अवॉइड करें और ठंडी वाली चीज़ें जो बाहर खाना होता है, जैसे फ्रूट जूस होती है जिसमें बाहर की आइस डलती है, वो सारा चीज़ पेट को ख़राब कर सकता है, अवॉइड करना चाहिए।
जी। अवॉइड करना चाहिए। जी डॉक्टर, कुछ कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं सरबजीत सिंह मोहाली से बोल रहा हूँ।
जी जी, आप अपना सवाल पूछिए।
एक्चुअली हम यहाँ मोहाली में रहते हैं ना, तो यहाँ सरकारी वाटर सप्लाई का पानी बहुत गंदा आता है, तो इसका हेल्थ के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा?
अ,
और सेकेंडली टीडीएस कितना होना चाहिए पानी में मिनिमम?
अच्छा, अ, ये वाला जो है ना, जो हेल्थ के हिसाब से जो पानी का वाटर बोर्ड है, जो फ- पानी को टेस्ट करके बता सकती है कि भाई कि- कैसा होना चाहिए, आपका पानी सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, वो ऐसे ही पानी को देख के बताना बड़ा मुश्किल है। और ऐसा पानी आपको कोई लगता है कि उसमें कोई चांस है कि ख़राब आ रही है, तो अपना खुद का फ़िल्टर या कुछ लगवा लीजिएगा। स्पेशली ये जो रिवर्स ऑस्मोसिस वाले आते हैं, तो ऐसे वाला फ़िल्टर लगा लेंगे तो उससे आपका पानी साफ़ सुथरा आएगा। गवर्नमेंट का पानी सही नहीं आता है तो गवर्नमेंट को ज़रूरी उसके तरफ देखना चाहिए, लेकिन आप पर्सनल लेवल आप अपना फ़िल्टर लगा के उसका पानी पी सकते हैं।
डॉक्टर एक और कॉलर हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रही हैं?
मैं मनदीप अमृतसर से बोल रही हूँ।
जी मनदीप जी, आप अपना सवाल पूछिए।
मैं पूछना चाहती हूँ, टू इयर्स बैक मैंने फिलिंग करवाई थी टीथ में, उससे मेरे मुंह में अल्सर हो गया था।
जी।
हम्म हम्म।
अल्सर के बाद मैंने थोड़ी देर बाद मतलब मुझे अब मतलब एसिड बहुत बनता है, अगर मैं लेटती हूँ तो एसिड ऊपर आता है, बहुत ज़्यादा एसिड मुंह में आ जाता है एसिड।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
एसिड बन के अब लिवर में कहते हैं प्रॉब्लम है। और मेरी स्किन है जो वो इतनी खींची खींची रहती है ना, सारे मतलब गर्दन भी, आर्म्स भी।
हम्म हम्म। आपकी उम्र क्या है मनदीप जी?
Twenty three years.
23 years. पहली बात यह है कि हो सकता है ये दांत का जो हुआ है उसका और इसका डायरेक्ट ताल्लुक ना हो, ये भी हो सकता है कोई एंटीबायोटिक उस टाइम पे दिया हो, उसकी वजह से पेट में अपसेट चल रहा हो।
हाँ जी।
आ, तो ये एसिडिटी जो आप कह रहे हो ना कि खाना छाती में जलन होती है, इसको हम एसिडिटी कहते हैं। टेक्निकल टर्म्स में इसको कहते हैं रिफ्लक्स डिजीज़, माने जो पेट का जो एसिड बनता है वो खाने की नली में आ जाती है। नॉर्मली थोड़ी आ जाती है लेकिन वो वापस पेट में चली जाती है। लेकिन आपका ये हो सकता है कि एसिड के पेट और खाने की नली के बीच में जो वाल्व है वो थोड़ा वीक होने से सा, सारा जो एसिड है ऊपर आ जाता है। इसको कम करने के लिए तली हुई चीज़, मिर्ची कम करके खाना है। और दूसरी बात है, खाना खाने के बाद दो घंटे तक लेटना नहीं है। और खाना जो भी खाते हैं थोड़ा थोड़ा करके पाँच छः बार करके खाना है, एक साथ बहुत हेवी खाना नहीं खाना चाहिए।
इसके बावजूद भी ये सिम्टम्स रहती हैं तो अपने बिस्तर का सिराना ऊपर कर सकते हैं, दो दो ईंट लगा के सिर्फ सिर के तरफ, बिस्तर के नीचे दो दो ईंट लगा दें ताकि सिराना ऊपर हो जाए, उससे जो एसिड है वो पेट में ही रहेगी, ऊपर खाने की नली में नहीं आएगी। इसके बावजूद नहीं फ़र्क पड़ेगा तो डॉक्टर को कंसल्ट करके ट्रीटमेंट शुरू किया जा सकता है।
जी मनदीप जी, आपका कॉल करने के लिए धन्यवाद।
हम्म।
डायरिया का ट्रीटमेंट कैसे करती हैं?
सबसे पहले डायरिया में क्या होता है कि शरीर से पानी निकल जाता है, तो पानी तो पीना ही चाहिए उस टाइम पे।
जी। जी।
मोर इम्पॉर्टेंट देन वाटर वो है ओ आर एस करके पैकेट आती है, W H O O R S, जैसे इलेक्ट्रॉल और इलेक्ट्रोबायोन ऐसी चीज़ें पैकेट्स आती हैं, इसको सही मात्रा में पानी में घोल के वो पीते रहें।
ji. जी। जी।
तीसरी बात है वो नहीं अवेलेबल है तो हम सिंपल नींबू पानी बना सकते हैं और या शिकंजी बना सकते हैं।
जी।
उसमें एक गिलास पानी में एक चम्मच चीनी और दो चुटकी नमक, इतना सा नमक ये डालें, घोल के ये पीते रहें। एक बार दस्त हुआ तो एक गिलास पानी पिया, एक बार दस्त हुआ तो एक गिलास पानी पिया, ये है मात्रा में पीते रहें।
जी। जी।
दूसरी बात है कि आमतौर पे एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन डायरिया एक या दो दिन से ज़्यादा रहे तो हमें एंटीबायोटिक लेने की ज़रूरत पड़ेगी। वो किसी दुकान से ना ले, डॉक्टर से सलाह करके ले। और दूसरी बात है, काफ़ी बार मैंने देखा है कि टिनिडाज़ोल की दवाई दी जाती है डायरिया में, उसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आमतौर पे ये शॉर्ट लास्टिंग डायरियाज जो होती हैं वो बैक्टीरिया की वजह से होती है, अमीबा या जियार्डिया की वजह से नहीं होती है।
जी।
तो ज़रूरत होती है तो नॉरफ्लॉक्स, सिप्लॉक्स ऐसे वाली दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है ऐसे इंस्टेंसेस में।
जी। जी। जी।
दूसरी बात यह है कि जब डायरिया होता है ये देखना चाहिए कि पेशाब पूरा आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
जी।
पेशाब कम आ रहा है तो उसका एक ये बॉडी का एक लक्षण है कि भाई बदन में कम पानी है, तो पानी पीना ज़रूरी है।
जी।
कभी-कभी ऐसे होता है कि उल्टी भी होती है, दस्त भी होती है, इस टाइम पे हम पानी नहीं पी पाते हैं, ऐसा होता है और पेशाब कम आ रहा होता है तो अस्पताल ले जाना होता है ताकि ड्रिप्स के ज़रिए पानी दी जा सकती है।
जी। जी जी। डॉक्टर, कुछ कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो,
हाँ जी।
आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
कैथल से जी, संदीप।
जी, आप अपना सवाल पूछिए डॉक्टर उषा से।
मैंने जी अभी कोई हफ्ता पहले अल्ट्रासाउंड करवाया था, तो डॉक्टर ने बोला भाई आपका जो लीवर है वो छोटा हो गया है।
हाँ हाँ। अच्छा।
मैं चाय स्मोकिंग वगैरह कुछ नहीं करता, अल्कोहल ले लेता हूँ,
हम्म हम्म। अच्छा जी।
तो ये इसका क्या है गड़बड़ी है मेरे?
अच्छा जी, आपकी उम्र बताएंगे आप?
फिफ्टी।
फिफ्टी। और कितने साल से ले रहे हैं अल्कोहल?
ये हो गया जी टेन ईयर।
टेन ईयर्स से। अ, भाई साहब ये देखिए कि जिगर कम हो जाती है आमतौर पे जो लोग अल्कोहल पीते हैं उससे जिगर पे असर पड़ता रहता है। लोग सोचते हैं कि थोड़ा अल्कोहल से कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन आमतौर पे थोड़ा-थोड़ा अल्कोहल मिल के जिगर को नुकसान करता है और कभी-कभी पीला नहीं करता है, सिर्फ जिगर को छोटा करता रहता है और जिगर की फंक्शन को ख़त्म कर देता है।
तो आपका भी जो जिगर छोटा हो गया है ये देखना पड़ेगा अल्कोहल की वजह से हुआ है कि नहीं हुआ है। और कभी-कभी कीटाणु की इन्फेक्शन भी होती है, हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी, ये सारी चीज़ों की वजह से जिगर छोटी हो सकती है। तो इसका सारा टेस्टिंग करके देखना पड़ेगा कि क्यों जिगर कम हुआ है और अल्कोहल बिल्कुल बंद करना ज़रूरी है।
डॉक्टर एक और कॉलर हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रही हैं?
हाँ जी, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ जी। हाँ जी, मैं बरनाला से बोल रही हूँ जी, रजिंदर कौर।
जी।
हाँ जी।
मैडम मेरे को ना बार बार फ्लश की प्रॉब्लम है और अनपच आती है। और मेरे दो तीन केसेस मतलब के बेबी हो, हो रह चुके हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
तब से ना थोड़ा सा जो यूट्रस की भी प्रॉब्लम है और
अ, किसकी प्रॉब्लम है?
बच्चादानी की जो बोलते हैं।
अच्छा, हाँ हाँ।
हाँ जी, उसकी वजह से भी अभी खाना पीना तो भूख तो ठीक लगती है लेकिन अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। आप
हाँ जी, और मैंने कोलोनोस्कोपी भी अभी करवाई है जी, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है।
हाँ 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 हाँ।
मेरी वेलोज बी ट्वेंटी चल रही है एक गोली।
हम्म हम्म।
एक मैं मैं भी फोर्ड सी चल रही है जी।
हम्म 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 हम्म।
एक वेलगोट चल रहा है।
अच्छा।
हाँ जी, अभी
अ, ये आपका जो प्रॉब्लम है खाना पचने का, ये लार्ज इंटेस्टाइन में नहीं है, क्योंकि कोलोनोस्कोपी जो होती है वो लार्ज इंटेस्टाइन को देखती है। आपकी जो सिम्टम्स है वो ऊपर के पेट का या ऊपर का इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन की जुड़ी हुई प्रॉब्लम लगती है। अ, हो सकता है बच्चे होने के बाद आपका न्यूट्रिशन में कमी आ गई हो, जिसकी वजह से एक कंडीशन होता है ट्रॉपिकल स्प्रू कहते हैं, जिसमें शरीर की जो विटामिन्स कम हो जाती है और कीटाणु की लो ग्रेड इन्फेक्शन चलती रहती है। तो इसको देखने के लिए आपको किसी डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ेगा। बनारस में तो बी एच यू हॉस्पिटल है जहाँ पूरा गैस्ट्रोएंटरोलॉजी डिपार्टमेंट है, वहाँ जाके आप डॉक्टर से सलाह करिए कि ये आपका खाना क्यों नहीं पच रहा है। ये मोस्ट प्रोबेबली इसको हम कहते हैं मैल अब्जॉर्प्शन। ये खाना अनपच का कारण होता है कि आपके जो ऊपर का कोऑर्डिनेशन कभी-कभी गड़बड़ होता है, या पैनक्रियाज की प्रॉब्लम होती है, या पेट की इन्फेक्शन होती है, या आपकी न्यूट्रिशन की कमी की वजह से होती है। कभी-कभी मिला हुआ भी होता है। तो आप गैस्ट्रोएंटरोलॉजी डिपार्टमेंट को कंसल्ट करिएगा, वो आपको प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएँगे।
डॉक्टर गैस की समस्या के बारे में आ, बात करना चाहते हैं। गैस की समस्या लोगों में बहुत कॉमन है, हर दूसरे दिन लोग कहते हुए नजर आते हैं कि उन्हें गैस की समस्या हो गई है।
हम्म।
ये किस वजह से होती है और इससे अवॉइड कैसे करना चाहिए?
बिल्कुल आपने सही पूछा अमृता जी। ये जो गैस है बड़ा कॉमन होता है। गैस बनता है पेट में जब हमारा केमिकल रिएक्शंस की वजह से खाना डाइजेस्ट होता है।
जी।
तो ये जब खाना डाइजेस्ट होता है, गैस बनता है, वो ट्रैप रहता है, वो या ऊपर की तरफ निकले या नीचे की तरफ निकले। नीचे का रास्ता बंद हो, जैसे कॉन्स्टिपेशन हो, तो नीचे से आसानी से नहीं निकल पाता है, तो पेट में फंस जाता है, तो दर्द करता है, डिस्टेंड करता है इंटेस्टाइन को, तो आमतौर पे लोगों को परेशानी होती है।
जी।
दूसरी बात होती है कि जब हम खाना खाते हैं जो हम पचा नहीं पाते हैं, तो बैक्टीरिया जो हमारी पेट में होती है वो उसको खाने को खाने लगती है, तब वो गैस बनाती है।
जी।
जैसे कभी-कभी दूध हम पचा नहीं पाते हैं, जब हम कोई ये छोले राजमा ऐसे चीज़ें हैं अच्छी तरह पका के जब नहीं खाते हैं तो कोई कोई पचा नहीं पाता है।
जी। जी।
तो जो आपको देखना चाहिए कि किस वजह से गैस हो रही है आपको, और ये चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। खूब सारा पानी पीना चाहिए खाने के बीच में। जब खाने के साथ हम पानी पीते हैं, पेट में एक केमिकल रिएक्शन होती है, जो डाइजेशन प्रोसेस है वो जैसे केमिकल रिएक्शन की तरह होते हैं, उसके ऊपर हम पानी फेर देते हैं तो डाइजेशन बंद हो जाता है।
जी। जी।
तो खाने के साथ पानी ना पिए, खाने के बीच में पानी पिए और खूब सारा पानी पिए, उससे इंटेस्टाइन चलता रहेगा।
जी डॉक्टर, कुछ कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो।
Hello ma'am.
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
Ma'am मैम मैं राहुल बोल रहा हूँ, दिल्ली से बोल रहा हूँ मैम।
जी राहुल, आप अपना सवाल पूछिए।
अच्छा।
मैम मेरी मेरी शादी हुए हुए तीन से चार महीने हो गए मैम। तो मेरी वाइफ जब से मेरे साथ आई है घर पे, उनका मतलब जयपुर से वो दिल्ली रह रहे हैं हमारे साथ, पर रहने के बाद से उनको मतलब पेट की प्रॉब्लम हो रही थी और उनमें तीन महीने के अंदर मैंने दो बार अल्ट्रासाउंड भी कराया।
हाँ हाँ।
उनके अंदर सिर्फ एक ही चीज़ प्रॉब्लम आ रही कि गैस की प्रॉब्लम है, it's an gastric problem.
हम्म हम्म।
बाद में वो ट्रीटमेंट चल रहा है सर मैम, खाने से पहले और आफ्टर फूड की जो टैबलेट्स होती हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
बट अभी किसी डॉक्टर साहब को दिखाया तो उन्होंने बोला कि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, इसके क्या क्रैम्प्स वगैरह वाइफ के उसको क्रैम्प्स आते थे और कॉन्स्टिपेशन की भी दिक्कत रहती थी मैम।
हम्म हम्म।
कभी डुलकोलेक्स टैबलेट देते थे, कभी कभी चूरन दे दिया या कभी मैम कुछ ऐसे ही मतलब खाना पचाने के लिए कुछ ना कुछ देते थे।
अच्छा। हम्म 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 हम्म।
बट मैम वो खाना कभी विदाउट अगर कुछ लेते नहीं है खाने के बाद तो मैम खाना पचता नहीं, दिक्कत रहती है।
हम्म हम्म। अच्छा।
और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम कभी वो चेंज होती रहती है, कभी पेट के नीचे की साइड, कभी इधर, ऑलमोस्ट पूरे पेट में इधर उधर होती रहती है। तो अभी रिसेंटली डॉक्टर साहब को दिखाया तो उन्होंने कुछ टेस्टेस कराने के लिए बोला, तो उन्होंने उसमें से कुछ टेस्टेस कराने के लिए बोला, अगर ये टेस्टेस होते हैं बाद मैम उन्होंने बोला अगर नहीं होता तो फिर देखते हैं कोलोनोस्कोपी करा के देखेंगे।
ठीक है। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म।
उसमें कुछ टेस्ट है।
नहीं, आपकी प्रॉब्लम सुन के हमें ये लग रहा है क्योंकि अभी अभी भी आपके हाल में शादी हुई थी, तो आमतौर पे शादी ब्याह में हम खाना बहुत सारा खाते हैं तो पेट को स्ट्रेस पड़ती है उसके वजह से। और दूसरी बात है, रिसेंटली एक सिटी से दूसरे सिटी में आए हैं, कभी-कभी पानी वो एकदम नहीं हजम होता है उस जगह का, तो थोड़ा टाइम लगता है ये एडजस्ट होने में। और कोई इन्फेक्शन है तो उसको ट्रीट करना ज़रूरी है, जैसे कोई सिप्रोफ्लॉक्सिन या ऐसे कोई गोली लें पाँच दिन के लिए सुबह शाम, तो उसमें कोई इन्फेक्शन है तो वो निकल जाएगी। मुझे लगता नहीं है कि कोई कोलोनोस्कोपी का कोई फ़ायदा होगा इस वाले सिचुएशन में, क्योंकि ऐसा कोई सिम्टम नहीं लग रहा है, जो कोलाइटिस जो कहते हैं वैसा वाला नहीं लग रहा है। ये ये खाना पचने में प्रॉब्लम आ रही है, ऊपर की तरफ से गैस्ट्राइटिस हो सकती है। एक बार अपर जीआई एंडोस्कोपी कर सकते हैं मुंह से देखने के लिए वहाँ कोई जख्म है कि नहीं है। थोड़ा खाना जो भी है हल्का खाना खाएं, दाल खिचड़ी दलिया सिंपल सा खाना खाएं, फल फ्रूट खूब सारा लें। ऐसे डल्कोलैक्स लेने की भी ज़रूरत नहीं है, ये सब गोल की भूसी आती है, दो चम्मच रात को गुनगुना पानी में घोल के एकदम पी लें, खूब सारा पानी पिए।
Yes ma'am.
यस सर।
और उसी से प्रॉब्लम हल हो सकता है।
और मैम इसबगोल।
बिना बात दवाइयाँ चूरन खाने से नुकसान होती है इंटेस्टाइन को, वो नहीं लेना चाहिए। फल फ्रूट पाँच छः बार करके ले, वो अपने आप इंटेस्टाइन खुल जाएगी।
डॉक्टर एक और कॉलर हैं, देखते हैं उनका सवाल क्या है। हेलो, नमस्कार जी, आप अपना नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
नमस्कार जी, मैं बहादुर सिंह बहादुर सिंह जी, फतेहाबाद जिला हरियाणा से जी।
जी, आप अपनी समस्या बताइए डॉक्टर उषा को।
एक लड़का है जी मेरा सोलह साल की उम्र है उसका पेट दुखता रहता है जी।
जी,
पेट क्या होता रहता है? फूलता रहता है,
हाँ पेट दुखता है जी दर्द रहता है।
दर्द रहता है। अच्छा अच्छा, पेट में कहाँ दर्द रहता है?
हाँ जी।
ऊपर के पेट में, बीच के, नीचे के पेट में?
ये नीचे वाले पेट में जी।
नीचे वाले पेट में। कोई दस्त या कब्जी रहती है?
हाँ दस्त तो कौन लगे जी आज तो वैसे तो लग रहे बाकी दस्त तो कौन लगे जी वैसे ही दुखे जी।
अच्छा, तो आपने किसी को दिखाया अभी तक?
पहले डॉक्टर को तो दिखाया था जी वो उसके तो कीड़े का ही बताया वो दवाई ली थी गोली दवाई जी और कोई नहीं।
अच्छा, आपकी आवाज़ क्लियरली सुनाई नहीं दे पा रही है, तो आप ज़ोर से बताइएगा। और दूसरी बात है कि कब्जी तो रहती है, बीच बीच में रहती है या कभी कभी सारा टाइम रहती है?
लगता है कॉल कट हो गया है। अब पेट दर्द के बारे में भी मैं आपसे पूछना चाहूँगी, पेट दर्द की समस्या भी काफ़ी आम है, किन वजहों से पेट दर्द होता रहता है?
हम्म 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 हम्म। पेट का दर्द ऊपर के हिस्से में होता है तो आमतौर पे पेप्टिक अल्सर कहते हैं, जो पेट में जख्म बनता है, स्टमक में जख्म बन जाता है, या duodenum that is small intestine का ऊपर वाला हिस्से में जख्म बन जाती है, उसको हम कहते हैं पेप्टिक अल्सर डिजीज़।
जी जी
ये एक कीटाणु की वजह से होता है, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, जिसके लिए एंटीबायोटिक देके उसको ठीक किया जा सकता है।
जी जी जी
दूसरा कारण होता है गॉल ब्लैडर में स्टोन्स की बीमारी की वजह से।
जी
बीच के पेट का हिस्से का दर्द आम तौर पे होता है आंतों में इन्फेक्शन की वजह से, स्मॉल इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन की वजह से।
जी जी,
और छोट सबसे नीचे वाला पेट का हिस्से में दर्द होता है जब कोलोन में इन्फ्लेमेशन होती है, जैसे कोलाइटिस होता है या कोई कॉन्स्टिपेशन होती है, इसी वजह से होती है।
इसी वजह से पेट में दर्द होता है। डॉक्टर उषा, आप हमारे स्टूडियो में आए, पेट से जुड़ी समस्याओं के बारे में जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल। Thank you.
तो ये था पेट की समस्याओं से संबंधित आज का हमारा HealthLine कार्यक्रम। उम्मीद है कि आपने आज के इस कार्यक्रम को ध्यान से सुना और देखा होगा और डॉक्टर उषा दत्ता दत्ता के द्वारा दिए गए सुझाव को अब आप अपने ध्यान में रखेंगे, तभी आप सभी स्वस्थ रह पाएंगे। तो कैसा लगा आज का हमारा HealthLine कार्यक्रम, हमें ज़रूर लिखें। हमसे संपर्क करने के लिए हमारा ईमेल आईडी नोट करें, healthline at Dayandnightnews dot com. फिलहाल HealthLine में बस इतना ही। नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।